Hello friends, welcome to all EDUCATE ACADEMY। मेरा नाम अविनाश कुमार है। आज हम लोग बात करने वाले हैं एएलपी एंड टेक्नीशियन के official cut off RRB Kolkata board का। तो cut off compromise sorry compare करेंगे हम लोग कि कट ऑफ कितने गए, हम लोग जो अनुमान लगाए थे कट ऑफ उससे कितना हाई गया है, कितना नॉर्मल है कट ऑफ, इसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। रिजल्ट आप धीरे धीरे सभी वेबसाइट पर अपलोड हो जाएंगे, जैसे अभी आरआरबी कोलकाता कुछ बोर्ड के वेबसाइट पर हो गए हैं। आपने जिस बोर्ड में फिलअप किया था उस बोर्ड के आरआरबी, जैसे आरआरबी कोलकाता या आरआरबी मुंबई, आपको जो बोर्ड में है आरआरबी लिखकर कोलकाता मुंबई जो भी बोर्ड है गूगल पर सर्च करें, आपका टॉप वेबसाइट जो ऑफिशियल वेबसाइट होगा टॉप पे मिल जाएंगे। उस वेबसाइट पर क्लिक करें, वहाँ पर आपका रिजल्ट लिंक मिल जाएगा यदि आ गए होंगे तो। नहीं तो आठ से नौ बजे तक रात्रि तक लगभग लगभग अप्रॉक्स सभी वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। उम्मीद तो यही है कि सभी वेबसाइट पर रात्रि के नौ बजे तक अपलोड हो जाएंगे, तो आप धीरे धीरे चेक करते रहें। तो चलिए हम लोग यहाँ पर कट ऑफ के ऊपर बात करते हैं। एक बोर्ड से हम लोग कंपेयर कर लेंगे कि लगभग हम लोग कट ऑफ कितने गए और कितने नॉर्मल है। तो ये अभी हम लोग आरआरबी कोलकाता का ऑफिशियल कट ऑफ है सीबीटी वन एग्जाम का। यदि बात किया जाए लोको पायलट का तो ओबीसी का कट ऑफ गए हैं तीस अप्रॉक्स, जो हम लोग बात कर रहे हैं तो कट ऑफ उतने के आसपास ही रहेंगे, क्योंकि ये स्कोर जो है यहाँ पर तीस, पच्चीस, तीस, इकतालीस, ये नॉर्मलाइज्ड स्कोर है, ये ओरिजिनल स्कोर नहीं है। आपका ओरिजिनल स्कोर इससे कम होंगे, पर कट ऑफ जो इसे सीधी बातों में हम लोग समझते हैं, जैसे आपका स्कोर मान लेते हैं यहाँ पर अट्ठाईस थे, ठीक है, ये नॉर्मलाइज होकर बत्तीस या तैंतीस हो गए, या जितना स्कोर बढ़ा होगा तो आप लोग अपना रिजल्ट बताएंगे, आपका आंसर की से जो अंक आया था वो भी बताएंगे, और अब भी आपका रिजल्ट हुआ है तो कितना होगा वो अनुमान लग जाएंगे। यानी आपका पच्चीस अंक थे, यदि आप ओबीसी कैटेगरी में आते पच्चीस अंक है, आपका रिजल्ट हो गया, यानी तो छः से सात अंक बढ़े हैं। तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा कि कितना स्कोर बढ़ रहा है, तो ये अनुमान लग जाएंगे, क्योंकि ये नॉर्मलाइज स्कोर है, ओरिजिनल अंक नहीं है। तो कट ऑफ जो हम लोग बात कर रहे थे लगभग अप्रॉक्स उसी के आसपास है, ज़्यादा कम बेशी नहीं है। जैसे यूआर कैटेगरी के लिए forty one point nine nine normalise score cut off गया है, एससी तीस और एसटी कैटेगरी का पच्चीस, और जो मैकेनिकल डिपार्टमेंट में एएलपी का कट ऑफ है forty three, thirty, twenty five, OBC thirty. और जो पीसीएम पोस्ट हैं, जो अनुमान लगाया जा रहा था कट ऑफ ज़्यादा आ जाएंगे, मैंने एक वीडियो में फोर्टी फाइव बताया था, एक वीडियो में वीडियो में सिक्सटी के आसपास बताया था, सेकंड वीडियो में, फर्स्ट वीडियो में फोर्टी फाइव बताया था कट ऑफ, और सेकंड वीडियो में थोड़ा सा जब एनालिसिस कंप्लीट हो गया तो उसमें हम, मैंने आप सभी को फिफ्टी थ्री से लेकर नहीं फिफ्टी फोर या फिफ्टी थ्री के आसपास बताया था कट ऑफ। पर यहाँ पर जो पीसीएम वाले पोस्ट है इनका कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई गया है।
ठीक है, ये तो नॉर्मलाइज स्कोर नहीं है, ये जो स्कोर दिखाया गया है नॉर्मलाइज स्कोर नहीं है, ये नॉर्मलाइज स्कोर है, पर ओरिजिनल अंक लगभग यदि देखा जाए तो साठ के आसपास जिन्होंने स्कोर किया होगा और नॉर्मलाइज होने के बाद तिहत्तर के आसपास गए होंगे अंक, तो ये जो है उतना ही के आसपास है, यानी जो अनुमान लगाए गए थे ठीक उसी तरह से कट ऑफ है, ज़्यादा अंतर देखने को नहीं है, जैसे पाँच दस अंक के ज़्यादा नहीं है, माइनर एक दो तीन अंक का अंतर आपको देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पर सिग्नल का देखते हैं, पीसीएम वाले पोस्ट हैं ये, तो सिग्नल का जो पोस्ट कट ऑफ you के गए हैं सत्तर, एस सी सिक्सटी थ्री और एस टी फोर्टी नाइन और ओ बी सी सिक्सटी फाइव, एक सेम तरह से उसी तरह से कट ऑफ गए, क्योंकि इसको। अब उसके बाद हम लोग बात करते हैं एस एन टी के एक और पोस्ट है टेलीकम्युनिकेशन के लिए, इसका कट ऑफ सिग्नल से थोड़ा सा ज़्यादा गया seventy three point three five, sixty three point four nine और एस टी का गया है फिफ्टी और ओ बी सी का सिक्सटी सिक्स कट ऑफ गया, तो कट ऑफ थोड़ा सा ज़्यादा गया है टेलीकम्युनिकेशन जो पीसीएम वाले पोस्ट को जो अनुमान लगाए जा रहे थे ठीक उसी तरह से गए हैं। और जो एलपी टेक्नीशियन की बात की जाए तो ALP technician normal cut off है, कुछ ज़्यादा हाई नहीं है, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग से ही बता रहा हूँ ये कट ऑफ जो बनाए गए हैं नॉर्मलाइज स्कोर पर बनाए गए हैं, आपका ओरिजिनल स्कोर इससे कम है, ठीक है। नॉर्मलाइज होने के बाद ये स्कोर आपका बढ़ जाते हैं तो कट ऑफ भी बढ़ेगा ही। यदि नॉर्मल कट ऑफ आते बिना नॉर्मलाइज किए हुए आपका रिजल्ट बनाए जाते तो आपका कट ऑफ सत्ताईस अट्ठाईस के आसपास ही रहते, ठीक है। तो आप लोग में से जितने लोग के कॉम रिजल्ट हुआ है कोलकाता बोर्ड में, वो अभी आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करें कि आपका स्कोर ओरिजिनल कितना था, अब भी रिजल्ट हुए हैं या नहीं। यदि रिजल्ट अभी हो गए तो उससे पता अनुमान लग जाएगा कि आपका स्कोर कितने बढ़े, यानी अभी आपका ओबीसी कैटेगरी में है पच्चीस अंक थे, ठीक है, तो आपके बढ़ गए हैं, ओबीसी कट ऑफ थर्टी गया है, नॉर्मल कट ऑफ जो थर्टी एल पी के गए हैं, तो आपका स्कोर इससे अनुमान लग जाएगा कि स्कोर कितने बढ़े, तो इससे सात आठ अंक के आसपास बढ़े हैं कट स्कोर, तो आप देख ले सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो बस था, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।